अल्पाका दक्षिन अमेरे की उठकी एक पालतुप्र जाती है जो अपने मुलायम मुनी कोट और कुमल सुभाव के लिए जानी जाती है। वे पेरू, बोलीव्लिया और चली में उच्छेंधीज परवत के मोल निवासी हैं। अल्पाका लामाओं और दिकुनासे निटता से संबंधित हैं और दिखने में समान हैं, लेकिन वे आकार में छोटे हैं और उनके पास महीनून हैं। अल्पाका दो प्रकार के होते हैं, हुकाया और सूरी, खुएकिया में खना, भुलकरुन होता है जो उसके शरीर से बाहर निकलता है, जब प्रिस सूरी में लंबे, घुंगराले ताले होते हैं जो उसके शरीर को ढंकते हैं। अल्पाका कई रंगों में आते हैं, जिनमें सफेद, काला, भूरा और गृस शामिल हैं। अल्पाका सामाजिक प्राणी हैं और अकसर जुन में रहते हैं। वे शाकाहारी हैं और मुख्य रूप से घास और घास खाते हैं। उनकी उनका उप्योग विभिन प्रकार के उत्पादों के लिए किया जाता है जिसमें कपड़े, कंबल और गलीचे शामिल हैं अल्पाका का उप्यो कुछ शेत्रों में बैक जानवरों के रूप में भी किया जाता है और कभी-कभी उन्हें पालतु जानवर के रूप में रखा जाता है अलपाका अपने कुमल सुभाव के लिए जाने जाते हैं और इनकी देखभाल करना अपेक शाक्रिक आसान होता है वे अपनी कम रख रखाओ आवशक्ताओं और उन उत्पादन के माध्यम से आय की संभावना के कारण छोटे किसानों और शौकीनों के बीच लोगपरी हैं अलपा का पालतू दक्षिन अमेरे की उठ हैं जिन्हें अकसर उनकी उन के लिए रखा जाता है वे अपने करीबी रिष्टेदारों लामाओं से छोटे होते हैं और आमतर पर कंदे पर लगभग 3 सिट लंबी होते हैं और 102 से 180 पाउंट के बीच बजन करते हैं अलपा कास की लंबी, पतली गर्दन, छोटे चहरे और नुकीले कानों के साथ एक विशिश च्रूप है उनके कोतामतर पर नरम और भुलकड होते हैं और सफेद, भूरे, भूरे और काले सहित विभिन रंगों में आते हैं अहार के संदर्ब में अलपा का शाकाहारी होते हैं और मुख्य रूप से घास, घास और अन्मय वनस्पतियों पर चड़ते हैं उनके पास तीन कक्षिये पेट होता है, जोने कठोर पौधों के रेशों को पचाने में मदद करता है अलपा कास को भी हर समय साफ पानी की आवशक्ता होती है अलपा कास का एक जीवन चक्र होता है जिसमें जन्म से लेकर परेपकुता तक कई अलगला जरण शामिल होते हैं यहां अलपा का जीवन चक्र का अवलोकन है, जन्म अलपा का की गर्भधारण अवधी लगभग 11 महीने होती है और आमतर पर 15-20 पाउंड के बीच वजन वाली एक प्रिया, बेबी अलपा का को जन्म देती है सीरिया कई महीनों तक दूद पीती है और धीरे धीरे ठोस भोजन खाना शुरू कर देती है वीनि, अलपाका का दूद छुडाना आमतर पर 6-8 महीने की उम्रे के बीच किया जाता है जिस समय वे पूरी तरह से ठोस भोजन पर निर्भर होते हैं किशोर, 6-18 महीने की उम्रे की अलपाकास को किशोर माना जाता है इस चरण के दोरान विव बढ़ते और विक्सित होते रहेंगी लिकिन कुछ हार्मोनल परिवर्तनों का भी अनुखोर कर सकते हैं वयस, अलपाका लगभग 3 वर्ष की आयू में पूर्ण शाररिक परिपकुता तक पहुँच जाते हैं और 20 वर्ष या उससे अधिक तक जीवित रह सकते हैं वयस, अलपाका आमतोर पर प्रजन नौरून उत्पाधन के लिए उप्योग किया जाता है बुजूर्ग, अलपाका उम्रे के रूप में विस्वास्ति और गती शीलता में कुछ गिरावट का अनुपोर कर सकते हैं बुजूर्ग, अलपाकास को अपनी भलाई बनाय रखने के लिए विशेश देखभाल और ध्यान देने की आवशकता हो सकती है अपने पूरे जीबन चक्र के दोरान अलपाका को स्वस्त और खुश रहने के लिए निमित देखभाल और ध्यान देने की आवशकता होती है इसमें निमित देखभाल परशूचिक इसा जाच और पौश्चिक भोजल और स्वच्चि पानी तक पहुँच शामिल है जहां अलपाका के बारे में कुछ रघड़ चक तथे हैं अलपाका पालतु दक्षन मेरे की उठें और लामाउं से निक्ता से संबंधित हैं अलपाका दो प्रकार के होते हैं हुकाया और सूरी हुयखे अलपकस में रोएदार, मुड़े हुई रेशे होते हैं जब पिस सूरीय अलपाकोस में लंबे, सीधे, रेश्मी रेशे होते हैं। अलपाका सामाजिक प्राणी हैं और जुन में रहना पसंद करते हैं। वे एक दूसरे के साथ विभिन प्रकार की स्वरों, हभाव और यहां तक यतूपने का उप्योग करके सनवात करते हैं। अलपाका कोमल और जिगिया सू जानवर हैं और अकसर उन्हें पालतु जानवर के रूप में रखा जाता है या चेकितसा के लिए उप्योग किया जाता है। अल्पाका मुख्य रूप से उनके नरम और शानदार फाइबर के लिए उगाई जाते हैं, जिसका उप्योग कपड़े और अनिवस्त्र बनाने के लिए किया जाता है अल्पाका में गद्विदार पैर होते हैं, जो जमीन पर कुमल होते हैं और मिट्टी के कताव को रोपने में मदद करते हैं अल्पाका पर्यावरन के अनकूल हैं क्योंकि उनके पास अनिपशुधन की तुल्ला में कम कार्बन फोच प्रिंट हैं और उनके कच्रे को उर्वरक के रूप में इस्तिमाल किया जा सकता है गायों या घोडों जैसे अनलिपश्वों की तुलना में अलपाका की देखाल करना आसान है और नियूंतम रख रखाओ की आवश्चता होती है अलपाका को कुछ बिमारियों और कम रतियोदर के साथ बहुत स्वस्त जानवर माना जाता है अलपाका उत्कृष्ट तराप है और आसानी से धराओं और नदियों को पार कर सकते हैं